Hello friends, welcome to Studykar. मेरा नाम है प्रभाकर और आज हम डिस्कस करेंगे दोस्तों 23 अगस्त 2021 से related most important current affairs. तो ध्यान से सुनिएगा इस लेक्चर को, बहुत ही महत्वपूर्ण लेक्चर है। इसके एंड में कुछ क्वेश्चन पूछे जाएंगे जिनके आंसर आपको कमेंट बॉक्स में देना है। तो चलिए फ्रेंड्स, आज का मोटिवेशन डिस्कस करते हैं। आज का मोटिवेशन है, जिस दिन आपके सामने कोई समस्या ना आए आप सुनिश्चित हो सकते हैं कि आप गलत मार्ग पर चल रहे हैं। दोस्तों ये कहना है स्वामी विवेकानंद का। तो उनका कहना है दोस्तों कि अगर आपके जीवन में किसी भी दिन समस्या नहीं आ रही है तो आप इस बात को सुनिश्चित कर लें कि आप गलत मार्ग पर चल रहे हैं, क्योंकि दोस्तों समस्याएं हमारे जीवन का पार्ट हैं, तो उन्हें फेस करिएगा, उन्हें इग्नोर करिएगा और आगे बढ़ते रहिएगा। तो आज का टारगेट है इस लेक्चर का 200 लाइक का, लाइक कर दीजिएगा, दोस्तों को भी शेयर कर दीजिएगा। पहला क्वेश्चन डिस्कस करते हैं। तो पहला क्वेश्चन है, हाल ही में किस स्टेट के पूर्व मुख्यमंत्री कल्याण सिंह का निधन हो गया है? तो दोस्तों वो उत्तर प्रदेश के पूर्व मुख्यमंत्री हैं कल्याण सिंह, तो जिनका हाल ही में निधन हो गया है। दोस्तों उत्तर प्रदेश के पूर्व मुख्यमंत्री कल्याण सिंह का लखनऊ के संजय गांधी पीजीआई हॉस्पिटल में नवासी वर्ष की उम्र में निधन हो गया है। इसके बाद उत्तर प्रदेश गवर्नमेंट ने तीन दिन का राजकीय शोक घोषित किया है। दोस्तों अब हम बात करते हैं कल्याण सिंह की। तो कल्याण सिंह का जन्म हुआ था 5 जनवरी 1932 को और कहाँ हुआ था तो ध्यान से सुनिएगा, उत्तर प्रदेश के अलीगढ़ के अतरौली तहसील के मढ़ौली गांव में हुआ था। दोस्तों कल्याण सिंह तीन बार उत्तर प्रदेश के चीफ मिनिस्टर बने हैं। इसके अलावा वह उत्तर प्रदेश में बीजेपी के पहले चीफ मिनिस्टर थे। अब चीफ मिनिस्टर वो कब कब रहे हैं तो ध्यान से सुनिएगा। उनका पहला कार्यकाल था 24 जून उन्नीस सौ इक्यानवे से 6 दिसंबर उन्नीस सौ बानवे तक। दूसरा कार्यकाल था इनका 31 सितंबर उन्नीस सौ संतानवे से 21 फरवरी उन्नीस सौ अंठानवे तक। दोस्तों तीसरा कार्यकाल था 22 फरवरी उन्नीस सौ अंठानवे से 12 नवंबर उन्नीस सौ निन्यानवे तक। दोस्तों इस प्रकार से तीन बार चीफ मिनिस्टर बने हैं कौन? कल्याण सिंह, उत्तर प्रदेश के। दोस्तों कल्याण सिंह नौ बार अतरौली विधानसभा से विधायक रहे हैं। इसके अलावा 2009 से 2014 तक वो एटा लोकसभा क्षेत्र से सांसद भी रह चुके हैं। दोस्तों 2014 से 2019 तक राजस्थान के राज्यपाल के रूप में उन्होंने काम किया है। इसके अलावा उन्हें 2015 में हिमाचल प्रदेश के राज्यपाल का अतिरिक्त प्रभार भी दिया गया था। अब कल्याण सिंह के बारे में कुछ विशेष बातें हैं तो ध्यान से सुनिएगा। 6 दिसंबर उन्नीस सौ बानवे को अयोध्या में बाबरी ढांचा गिराए जाने के दौरान कल्याण सिंह उत्तर प्रदेश के चीफ मिनिस्टर थे। उन्होंने कार सेवकों पर गोली चलाने की अनुमति नहीं दी थी। ढांचा गिराए जाने के बाद कल्याण सिंह ने अपने मुख्यमंत्री पद से इस्तीफा दे दिया था। यानी जब बाबरी मस्जिद का जो ढांचा था उसको गिराया गया था तो उसके बाद उन्होंने अपने पद से इस्तीफा दे दिया था, क्योंकि उन्होंने कार सेवकों पर गोली चलाने की अनुमति नहीं दी थी। चलिए फ्रेंड्स, अब हम उत्तर प्रदेश के बारे में कुछ महत्वपूर्ण बातें जान लेते हैं। तो कैपिटल तो आप सभी लोग जानते हैं लखनऊ है और इसकी स्थापना 24 जनवरी 1950 को हुई थी। इसके वर्तमान में गवर्नर कौन है? आनंदीबेन पटेल हैं। चीफ मिनिस्टर योगी आदित्यनाथ हैं। दो डिप्टी चीफ मिनिस्टर हैं, केशव प्रसाद मौर्य और दिनेश शर्मा।
दोस्तों, इसके अलावा यहाँ पर काउंसिल और असेंबली यानी द्विसदनीय व्यवस्था है, तो काउंसिल में 100 सीटें हैं और असेंबली में 403 सीटें हैं। और राज्यसभा के लिए 31 सदस्य चुने जाते हैं और लोकसभा के लिए 80 सदस्य चुने जाते हैं। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ध्यान से सुनिएगा। हाल ही में मणिपुर का राज्यपाल किसे बनाया गया है? तो दोस्तों, हाल ही में इला गणेशन को मणिपुर का राज्यपाल बनाया गया है। दोस्तों, तमिलनाडु के बीजेपी पार्टी के नेता हैं कौन? इला गणेशन, तो उन्हें मणिपुर का नया राज्यपाल बनाया गया है। दोस्तों, अभी हाल ही में राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने उनकी नियुक्ति को मंजूरी दी है। अब हम बात करते हैं दोस्तों राज्यपाल की, यानी गवर्नर क्या होता है, इसके क्या काम होते हैं और संविधान में इसका वर्णन कहाँ है, इन सब बातों को डिस्कस करने वाले हैं। तो राज्यपाल की बात करें तो राज्यों में राज्य का प्रमुख कौन होता है? राज्यपाल होता है, यानी गवर्नर होता है। राज्यपाल राज्य का औपचारिक प्रमुख होता है और राज्य की सभी कार्यवाहियां उसी के नाम पर की जाती हैं। यानी राज्य की जो विधानसभा होती है, जितनी भी उसकी कार्यवाही होती है वो किसके नाम से होती है? राज्यपाल के नाम से होती है। प्रत्येक राज्य का राज्यपाल देश के केंद्रीय मंत्रिमंडल की सिफारिश पर राष्ट्रपति द्वारा नियुक्त किया जाता है एवं यह राज्य के मुख्यमंत्री की सलाह से कार्य करता है। दोस्तों, इसकी नियुक्ति राष्ट्रपति के द्वारा की जाती है, लेकिन सिफारिश किसके द्वारा की जाती है? जो केंद्रीय मंत्रिमंडल है उसके द्वारा जो सिफारिश की जाती है राष्ट्रपति को, तो राष्ट्रपति फिर राज्यपाल को नियुक्त करते हैं। दोस्तों, अब हम राज्यपाल के संवैधानिक प्रावधान की बात करते हैं, यानी संविधान में राज्यपाल का वर्णन कहाँ-कहाँ किया गया है। तो भारतीय संविधान का भाग 6 देश के संघीय ढांचे के महत्वपूर्ण हिस्से यानी राज्यों से संबंधित है। दोस्तों, आपको याद रखना है कि जो भारतीय संविधान का भाग 6 है वो राज्यों से संबंधित है। संविधान के अनुच्छेद एक सौ बावन से दो सौ सैंतीस तक राज्यों से संबंधित विभिन्न प्रकार के प्रावधानों का उल्लेख किया गया है। इसके अलावा अनुच्छेद एक सौ तिरपन के मुताबिक देश में प्रत्येक राज्य का एक राज्यपाल होगा, इस बात का वर्णन किया गया है। साथ ही साथ एक व्यक्ति को दो या दो से अधिक राज्यों के राज्यपाल के रूप में नियुक्त किया जा सकता है। तो यह बात कहाँ लिखी है दोस्तों? अनुच्छेद एक सौ तिरपन में। अनुच्छेद 155 के अनुसार राज्यपाल की नियुक्ति राष्ट्रपति के द्वारा की जाती है। तो ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इनको आपको नोट डाउन करना है। चलिए फ्रेंड्स, यहाँ पर बात आई है मणिपुर की, तो मणिपुर के बारे में भी हम कुछ महत्वपूर्ण बातें डिस्कस कर लेते हैं। Manipur north east, north east का स्टेट है, तो इसके बारे में बातें जानना बहुत ही ज़रूरी है दोस्तों। तो इसकी जो कैपिटल है वो है इम्फाल और यहाँ की जो लैंग्वेज है वो है मणिपुरी। और यहाँ के वर्तमान में चीफ मिनिस्टर कौन है, तो ध्यान से सुनिएगा, एन बीरेन सिंह जो हैं यहाँ के वर्तमान में चीफ मिनिस्टर हैं। दोस्तों, मणिपुरी की बात करें तो मणिपुरी उन्नीस सौ बानवे में भारत के संविधान की 8वीं अनुसूची में जोड़ी गई थी। मणिपुर को 15 अक्टूबर उन्नीस सौ उनचास को भारत में मिलाया गया था। दोस्तों, मणिपुर के बारे में कुछ और इंपॉर्टेंट बातें हैं तो ध्यान से सुनिएगा। मणिपुर भारत की पूर्वी सीमा पर स्थित है और यह पूर्व में म्यांमार, उत्तर में नागालैंड, पश्चिम में असम और मिजोरम और दक्षिण में म्यांमार और मिजोरम से घिरा हुआ है। दोस्तों यानी जो मणिपुर स्टेट है उसकी किस देश से सीमा लगती है? तो म्यांमार से लगती है। इसको आप नोट डाउन कर लेंगे। और यहाँ का एक प्रमुख त्यौहार है दोस्तों, ये हमेशा क्वेश्चन पूछा जाता है एग्जाम में आपके, तो यहाँ का एक प्रमुख त्यौहार है लाई हरोबा। तो ये पूछा जाता है क्वेश्चन कि लाई हरोबा किस स्टेट से रिलेटेड है? तो ये मणिपुर से रिलेटेड है। यहाँ का एक प्रमुख और फेमस लोक नृत्य है जिसे हम खम्बा ओइबी नृत्य कहते हैं, जिसमें दोस्तों जो वनों के देवता हैं यानी फॉरेस्ट के जो देवता होते हैं उनको एक समर्पित नृत्य होता है। यहाँ पर कुछ जनजातियां हैं दोस्तों, नागा और कुकी, तो इनकी लगभग 60 से अधिक जनजातियां पाई जाती हैं। और मणिपुर में ही है लोकटक झील, तो आपको याद रखना है कि लोकटक झील किस स्टेट में है? मणिपुर में है। चलिए फ्रेंड्स अगला क्वेश्चन डिस्कस करते हैं। तो क्वेश्चन है दोस्तों, हाल ही में पृथ्वी विज्ञान मंत्री कौन है? जितेंद्र सिंह। तो इन्होंने देश में कितनी भूकंप वेधशाला स्थापित करने की घोषणा की है? तो उन्होंने कहा है कि देश में इस साल यानी 2021 में पैंतीस भूकंप वेधशाला स्थापित की जाएंगी। दोस्तों पृथ्वी विज्ञान मंत्री कौन है दोस्तों? डॉक्टर जितेंद्र सिंह। तो उन्होंने कहा है कि इस वर्ष के अंत तक देश में 35 भूकंप वेधशालाएं स्थापित की जाएंगी। इसके अलावा उन्होंने एक और महत्वपूर्ण घोषणा की है कि 2026 तक देश में 100 और भूकंप वेधशालाओं की शुरुआत की जाएगी। दोस्तों भारत में अब तक कौन से बड़े-बड़े भूकंप आए हैं तो उनको हम जान लेते हैं। जैसे शिलोंग में अठारह सौ संतानवे में बहुत ही भयानक भूकंप आया था जिसमें भारी नुकसान हुआ था। इसी प्रकार से 1934 में बिहार और नेपाल में आया था, 1950 में असम में आया था, भुज में 2001 में आया था, कश्मीर में 2005 में, सिक्किम में 2011 में और मणिपुर में दोस्तों 2016 में भूकंप आया था। अब यहाँ पर बात हुई है भूकंप की, तो भूकंप के बारे में हम कुछ बातें जान लेते हैं। साधारण शब्दों में अगर हम भूकंप को कहें तो भूकंप का अर्थ होता है पृथ्वी में कंपन होना, यानी पृथ्वी में वाइब्रेशन होना। और भूकंप एक प्राकृतिक यानी नेचुरल घटना है जिसमें पृथ्वी के अंदर से ऊर्जा निकलती है और वह ऊर्जा तरंग के रूप में उत्पन्न होती है जो कि सभी दिशाओं में फैल जाती है। दोस्तों भूकंप को मापने का जो पैमाना है वो है रिएक्टर स्केल। तो रिएक्टर स्केल के बारे में जान लेते हैं। तो इसे परिमाण पैमाना यानी मैग्नीट्यूड स्केल के नाम से भी जाना जाता है और भूकंप के दौरान उत्पन्न ऊर्जा का मापन इसी से किया जाता है। और इसमें 0 से लेकर 10 तक अंक होते हैं और 2 से कम और 10 से अधिक रिएक्टर तीव्रता के भूकंप का मापन संभव नहीं है। यानी रिएक्टर स्केल में हम 2 से कम भूकंप जो होता है उसका मापन नहीं कर सकते हैं और 10 से ऊपर का जो भूकंप होता है उसका मापन भी नहीं कर सकते हैं। दोस्तों एक और पैमाना होता है भूकंप को मापने का जिसे हम मरकली पैमाना कहते हैं।
इसे तीव्रता पैमाना यानी इंटेंसिटी स्केल के रूप में भी जाना जाता है। इसके कारण घटना के कारण दिखाई देने वाले नुकसान का मापन भी किया जाता है और इसका जो परास होता है वो होता है एक से बारह तक। और रिएक्टर स्केल का कितना होता है दोस्तों? शून्य से बारह तक। और मर्केली स्केल जो होती है उसका जो परास होता है वो होता है एक से बारह तक। चलिए फ्रेंड्स, अगला क्वेश्चन डिस्कस करते हैं। हाल ही में किस एथलेटिक्स कोच का निधन हो गया है? तो दोस्तों हाल ही में ओ एम नाम्बियार का निधन हो गया है, जो कि एक एथलेटिक्स कोच थे। दोस्तों ओ एम नाम्बियार के बारे में हम बहुत ही महत्वपूर्ण पॉइंट डिस्कस करेंगे, तो इनको आपको नोट डाउन करते जाना है। तो ओ एम नाम्बियार का जो जन्म है वो हुआ था 16 फरवरी 1932 को केरला स्टेट में हुआ था। ओ एम नाम्बियार 1985 में शुरू किए गए द्रोणाचार्य अवार्ड पाने वाले बालचंद्र भास्कर भागवत, ओम प्रकाश भारद्वाज के साथ पहले कोच थे। यानी 1985 से द्रोणाचार्य अवार्ड शुरू किए गए थे, जो कि पहली बार तीन लोगों को दिए गए थे। तो वो तीन लोग कौन-कौन थे, ध्यान से सुनिएगा। पहला नाम था बालचंद्र भास्कर भागवत, दूसरा नाम था ओम प्रकाश भारद्वाज और तीसरा नाम था ओ एम नाम्बियार। दोस्तों 2021 में भारत के चौथे नागरिक सम्मान यानी पद्मश्री से भी ओ एम नाम्बियार को सम्मानित किया गया था। इन्होंने पीटी उषा जैसे एथलीट के कोच के रूप में भी कार्य किया है। पीटी उषा की बात करें तो PT Usha Los Angeles Olympic उन्नीस सौ चौरासी में मामूली अंतर से कांस्य पदक लेने से चूक गई थी। दोस्तों अगर वो उस समय कांस्य पदक ले लेती तो वो एथलेटिक्स में पदक लेने वाली पहली खिलाड़ी बन जाती। दोस्तों अभी हाल ही में टोक्यो ओलंपिक संपन्न हुए हैं और इसमें एथलेटिक्स के क्षेत्र में पहला मेडल वाले लेने वाले एथलीट कौन है? नीरज चोपड़ा, जिन्होंने जेवलिन थ्रो में गोल्ड मेडल जीता है। चलिए फ्रेंड्स कुछ और बातें डिस्कस करते हैं। इसके अलावा उन्होंने यानी ओ एम नाम्बियार ने साइनी अब्राहम को भी प्रशिक्षित किया है। साइनी अब्राहम चार बार की ओलंपियन है और 800 मीटर रेस में 1985 में एशियाई चैंपियनशिप की स्वर्ण पदक विजेता भी रह चुकी हैं। ओ एम नाम्बियार ने वायुसेना में लगभग 15 वर्ष तक सेवा की थी। तो दोस्तों ये थी कुछ बातें ओ एम नाम्बियार के बारे में, तो इनको भी आप नोट डाउन कर लीजिएगा। चलिए फ्रेंड्स अगला क्वेश्चन डिस्कस करते हैं। हाल ही में किस स्टेट ने पुलिस विभाग ने ई एफ I R पहल को लॉन्च किया है? दोस्तों हाल ही में वह कौन सा स्टेट है जिसके पुलिस विभाग ने ई एफ I R पहल को लॉन्च किया है? तो वो स्टेट है मध्य प्रदेश। यानी मध्य प्रदेश पुलिस ने ई एफ I R की सुविधा को शुरू कर दिया है, जिसके बाद एफ I R दर्ज कराने के लिए पुलिस थाने जाने की जरूरत नहीं होगी, आप ऑनलाइन ही एफ I R दर्ज करवा सकते हैं। दोस्तों मध्य प्रदेश के छतरपुर थाने में पहली ई एफ I R दर्ज भी हो चुकी है। तो यहाँ से मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट बनता है दोस्तों कि मध्य प्रदेश में जो E F I R है उसकी पहली जो एफ I R दर्ज हुई थी वो किस थाने में हुई थी? तो ये छतरपुर थाने में हुई थी। इसके अंतर्गत अभी वर्तमान में कौन-कौन सी शिकायतें कर सकते हैं, तो ध्यान से सुनिएगा। वाहन चोरी की, अगर वाहन चोरी 15 लाख से कम है तो उसकी शिकायत कर सकते हैं। अगर कोई सामान्य चोरी है जो कि 1 लाख से कम है तो उसकी भी शिकायत की जा सकती है। इसके अलावा किसी मामले के आरोपी अज्ञात हों तो उसको भी उसकी शिकायत यानी उसकी एफआईआर भी हम दर्ज करवा सकते हैं ऑनलाइन। और इसके अलावा घटना में चोट या बल का प्रयोग ना हुआ हो तो ऐसी शिकायत भी हम दर्ज करवा सकते हैं। चलिए फ्रेंड्स, अब हम मध्य प्रदेश के बारे में जान लेते हैं। तो कैपिटल तो हम सभी लोग जानते हैं, मध्य प्रदेश की कैपिटल क्या है, भोपाल है। और यहाँ के जो गवर्नर हैं वो हैं मंगू भाई छगन भाई पटेल। चीफ मिनिस्टर कौन है, शिवराज सिंह चौहान है। और यहाँ पर विधानसभा की सीटें कितनी हैं, 230 हैं, लोकसभा सीटें 29 हैं और राज्यसभा सीटें 11 हैं। अगला क्वेश्चन डिस्कस करते हैं, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, भारत के पहले स्मॉग टावर को किस शहर में स्थापित किया गया है? तो दोस्तों भारत के पहले स्मॉग टावर को स्थापित किया गया है नई दिल्ली में। दोस्तों हवा को शुद्ध करने के लिए स्मॉग टावर लगाने वाला दिल्ली देश का पहला शहर बन गया है, यानी दिल्ली में भारत का पहला स्मॉग टावर लगाया जाएगा। इससे दिल्ली वासियों को प्रदूषण से कुछ हद तक छुटकारा मिलेगा। ये स्मॉग टावर 1 किलोमीटर की परिधि तक हवा साफ करेगा, यानी जहां भी ये लगाया जाएगा दोस्तों, ये लगाया जाएगा कनॉट प्लेस में, तो वहां के 1 किलोमीटर की जो हवा होगी उसको साफ करने का काम करेगा। ये स्मॉग टावर मानसून के बाद पूरी क्षमता के साथ काम करना शुरू कर देगा। यानी, यानी मानसून यदि खराब होता है तो जैसे ही मानसून सही होता है तो उसके बाद वो फिर से शुरू से काम करना स्टार्ट कर देगा। तो दोस्तों आपको ये याद रखना है कि ये जो स्मॉग टावर है ये दिल्ली के कैनॉट प्लेस में लगाया जा रहा है। तो चलिए फ्रेंड्स, आज के हम जीके डोज के क्वेश्चन डिस्कस कर लेते हैं। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जीके के, तो इनका भी रिवीजन कर लेते हैं, ध्यान से सुनिएगा। पहला क्वेश्चन है, विश्व व्यापार संगठन का मुख्यालय यानी हेडक्वार्टर कहाँ है? तो जेनेवा स्विट्जरलैंड में है। दूसरा क्वेश्चन है, चौरी चौरा कांड के बाद महात्मा गांधी ने कौन सा आंदोलन स्थगित कर दिया था? तो असहयोग आंदोलन स्थगित कर दिया था। तीसरा क्वेश्चन है, केरल के तट को क्या कहते हैं? तो मालाबार तट कहते हैं। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, जैन अवेस्ता किस धर्म की धार्मिक पुस्तक है? तो ये पारसी धर्म की पुस्तक है दोस्तों। भारत का राष्ट्रगान सबसे पहले कब गाया गया था? तो 1911 के कांग्रेस के कोलकाता अधिवेशन में पहली बार भारत का राष्ट्रगान गाया गया था। अगला क्वेश्चन है, प्रोटॉन की खोज किसने की थी? तो रदरफोर्ड ने की थी। प्रकृति में पाया जाने वाला कठोरतम पदार्थ कौन सा है? हीरा है। समुद्री जल में लवण की औसत मात्रा कितनी होती है? 3.5% होती है। शांति निकेतन की स्थापना किसने की थी? रविन्द्रनाथ टैगोर ने। और अंतिम क्वेश्चन है दोस्तों, सिकंदर ने भारत पर कब आक्रमण किया था? तो 326 बीसी में सिकंदर ने भारत पर आक्रमण किया था।
दोस्तों, अब हम उन प्रश्नों की बात करते हैं जिनका जवाब आपको कमेंट बॉक्स में देना है। तो पहला क्वेश्चन ध्यान से सुनिएगा, वर्तमान में मध्य प्रदेश के राज्यपाल यानी गवर्नर कौन है? दूसरा क्वेश्चन है, 1985 में किन तीन लोगों को पहली बार द्रोणाचार्य अवार्ड से सम्मानित किया गया था? भूकंप मापने के पैमाने को क्या कहते हैं? यह है तीसरा क्वेश्चन। और चौथा क्वेश्चन है दोस्तों, वर्तमान में पृथ्वी विज्ञान मंत्री कौन है? तो इन चारों प्रश्नों के जवाब देने हैं आपको कमेंट बॉक्स में। तो दोस्तों जवाब जरूर दीजिएगा। दोस्तों इस लेक्चर को खत्म करने से पहले आपको बता दें कि आप Studykar को Khabri app पर फॉलो कर लीजिएगा, जहां पर आपको मोस्ट इंपॉर्टेंट ऑडियो लेक्चर मिल जाएंगे। इसके अलावा मॉडर्न इंडियन हिस्ट्री का अगर आप ऑडियो कोर्स खरीदना चाहते हैं तो बहुत ही कम कीमत पर आप दोस्तों इसको परचेज कर सकते हैं, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। आप राजा गुप्ता को अनएकेडमी पर फॉलो कर लीजिएगा, जहां पर उनकी स्पेशल क्लासेस मिलेंगी। इसके अलावा अगर आप कोई भी कोर्स खरीदना चाहते हैं उनके माध्यम से, तो उसके लिए आपको एक रेफरल कोड यूज करना होगा और वो रेफरल कोड है राजा नंबर वन। आप हमारे Telegram चैनल को भी ज्वाइन कर सकते हैं, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। यहाँ पर आपको पीडीएफ मिल जाएंगी, क्विज मिल जाएंगी, इसके अलावा टेस्ट भी उपलब्ध कराए जाएंगे। तो चलिए फ्रेंड्स, अगर आपको ये लेक्चर पसंद आया हो तो लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा, जिससे Studykar को सपोर्ट मिल सके। तो मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए जय हिंद।